जय Hind students, welcome back again. This is Divyanshu Pandey. Bharat की स्पेस एजेंसी ISRO और भारत की ही BARC यानी कि Bhabha Atomic Research Center जो है मिलकर भारत के interplanetary missions के लिए अब न्यूक्लियर इंजन्स को डेवलप करने जा रही हैं। तो ये पूरी न्यूज क्या है इसको हम आज के सेशन में जानेंगे। शुरुआत करते हैं आज के इस क्लास की। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि भारत अपने स्पेस साइंस के मिशन में काफी तेजी से बढ़ रहा है, चाहे वो मंगलयान हो, चंद्रयान हो, गगनयान हो या फिर स्पेस में इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन को 2035 तक स्थापित करने का लक्ष्य हो। इसी दिशा में भारत अपने interplanetary मिशन में आगे बढ़ने के लिए और सोलर सिस्टम से बियॉन्ड जाने के लिए जो है न्यूक्लियर इंजन्स को आपका भारत की स्पेस एजेंसी ISRO और हमारी BARC यूनिट के साथ जो है कोलाबरेट करके अब भारत में ही आपके न्यूक्लियर पावर इंजन्स बनेंगे, जो कि Chemical engines से काफी मायने में आपकी अलग होते हैं, क्योंकि उसमें सैटेलाइट्स की आपकी लिमिटेशंस होती है लॉन्गर डिस्टेंस को कवर करने के लिए, क्योंकि उनको जो है लंबे समय तक पावर जनरेशन चाहिए रहता है और सिर्फ और सिर्फ वो आपके सोलर पर आधारित नहीं रह सकते हैं। इस कारण से हमें न्यूक्लियर पावर इंजन्स की जरूरत है और इस कारण से ISRO और BARC का जो कोलाबोरेशन है वो रेडियो थर्मो इलेक्ट्रिक जनरेटर्स पे आपका बेस्ड रहेगा और इसी के माध्यम से जो है जो रेडियोएक्टिविटी मटेरियल्स हैं उनके जो डीके जैसे कि plutonium-238 और स्ट्रोंटियम 90, इस रेडियोएक्टिविटी मटेरियल्स के मदद से जो हम उसको काफी लंबे समय तक फ्यूल्स दे पाएंगे, क्योंकि हम जानते हैं कि जैसे आपका यूरेनियम हो गया, थोरियम हो गया या फिर इस प्रकार के प्लूटोनियम स्ट्रोंटियम जो मेटल्स होते हैं रेडियोएक्टिविटी, वो काफी लंबे समय तक जो है आपका एनर्जी प्रोवाइड किया करते हैं। इन इंजन्स में रेडियो आइसोटोप हीटर यूनिट्स होते हैं जो कि हीट प्रोड्यूस करते हैं और यही आरटीजी इसको आपका हीट से इलेक्ट्रिसिटी में कन्वर्ट करता है। इलेक्ट्रिसिटी जो है बैटरीज को चार्ज करने के लिए और हमारे सैटेलाइट सिस्टम को पावर देने के लिए आपकी इस्तेमाल हो जाती है। तो इस प्रकार से हमारा ये प्लान है और इसमें जो है हम आगे बढ़ेंगे। ट्रेडिशनल इंजन्स के बजाय हम अब, अब जो है न्यूक्लियर पावर्ड इंजन पर जो है फोकस करेंगे, जिसके माध्यम से अमेरिका का जो spacecraft Voyager, Cassini, Curiosity, इन सब ने जो है सक्सेस पाई है और इस प्रकार से ISRO के द्वारा जो है फाइव डब्ल्यू आरटीजी मार्क्स को जो है एक एडवांस एक्सप्लोरेशन कैपेबिलिटीज प्राप्त हो सकेगी। इसमें you, uh, Nuclear Thermal Rockets, uh, जो इस्तेमाल किए जाएंगे वो जो ट्रांजिट टाइम रहेगी उसको काफी बढ़ा पाएंगे, रिस्क को कम कर पाएंगे, हमारे एस्ट्रोनॉट्स के लिए और हमारे जितने भी स्पेस प्रोग्राम होते हैं उनके लिए। साथ ही साथ ह्यूमन मिशंस जो हमारा मार्स पे जाने वाला है या फिर जाना चाहती है हमारी ISRO जो है, उस पर भी जो है हमें काफी उपलब्धि इससे प्राप्त हो पाएगी। साथ ही साथ ये सिस्टम काफी रोबस्ट होगा और हमें जो है लॉन्गर ट्रिप्स के लिए काफी समय तक सप्लाई प्रोवाइड हो पाएगी। इसी से हम अपने ट्रांसपोर्टेशन टेक्नोलॉजी को नासा के मदद से मून टू मार्स का ऑब्जेक्टिव्स आपका पूरा कर पाएंगे। नासा ने भी इसको किया है और भारत भी चाहता है कि हम इसी दिशा में आगे बढ़ते जाएं। Nuclear Thermal Rocket को अगर हम देखें तो ये रॉकेट जो इंजन्स होते हैं वो न्यूक्लियर फ्यूजन पर आपका कार्य करते हैं। आपने बचपन में तो क्लास नाइन टेंथ में न्यूक्लियर फिजन फ्यूजन पढ़ा ही होगा और इसी पर आधारित जो है जो परमाणु ऊर्जा रहती है वो भी आपका कार्य किया करती है। इसमें आपका लिक्विड प्रोपेलेंट सिस्टम को जो है एक्सपेंड करके एक एग्जॉस्ट के माध्यम से जिसमें नोजल लगी रहती है उससे जनरेट करके उसको प्रोपेल आपका कराते हैं, जिससे कि spacecraft आपका आगे जा सके। इसी डेवलपमेंट में Nuclear Thermal Rocket इंजन जो है प्रोग्रेस करता है और वो अपने एम्बिशियस interplanetary missions को आपका पूरा करता है, जैसे कि मार्स, वीनस या फिर अदर प्लैनेट्स, जुपिटर हो, सैटर्न हो, वहां पर हम जा सकेंगे, पहुंच सकेंगे और वो एसेसिबल हो पाएगा और हम स्पेस साइंस में काफी बड़ी बड़ी डिस्कवरी आपकी कर पाएंगे। इसमें जो दो एजेंसीज शामिल हैं उसमें आपका ISRO है, जैसे कि ISRO का full form Indian Space Research Organisation है और ये डिपार्टमेंट ऑफ स्पेस भारत सरकार के अंतर्गत आते हैं। अभी इनके करंट के चेयरमैन डॉक्टर श्रीधर सोमनाथ हैं, डॉक्टर एस सोमनाथ। इनका हेडक्वार्टर कर्नाटक की कैपिटल बेंगलुरु में है और ये भारत के जो है आ, स्पेस टेक्नोलॉजी को आगे बढ़ाने के लिए, नेशनल डेवलपमेंट के लिए कार्य किया करते हैं। इसकी शुरुआत ISRO की फाउंडेशन डॉक्टर विक्रम साराभाई के द्वारा सिक्सटीज के दशक में की गई थी। इसका पहले नाम इनको एस पी ए आर था, जिसका full form Indian National Committee for Space Research आपका रहता था, जिसको डॉक्टर रामनाथन और डॉक्टर साराभाई के नेतृत्व में आपका किया गया था। अब चलते हैं BARC की तरफ। तो देखिए BARC का full form Bhabha Atomic Research Centre है, जो कि भारत का प्रीमियर न्यूक्लियर रिसर्च फैसिलिटी है और इसकी लोकेशन महाराष्ट्र मुंबई के ट्रॉम्बे में आपकी अवस्थित है। इसके founding father doctor Homi Jehangir Bhabha थे। इन्होंने एटॉमिक एनर्जी एस्टेब्लिशमेंट जो है 1954 में कराई, जिससे कि हम अपने न्यूक्लियर प्रोग्राम में मल्टी डिसिप्लिनरी रिसर्च को आपका कर सके। इस प्रकार से भारत चाहे मंगलयान हो, चंद्रयान हो, गगनयान हो या फिर इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन हो, उसको बनाने में साथ ही साथ इस प्रकार के इंजन्स को डेवलप करके जो है हमारे जो यूनिवर्स है उनको एक्सप्लोर करने में जो है अपनी बड़ी भूमिका निभाएगा। आप सभी डिफेंस एस्पिरेंट अपने रिटर्न कोर्सेज की प्रिपरेशन SSBCrackExams के ऑनलाइन कोर्स में जुड़कर जरूर करें। वॉर टेन कोड का यूज करें जिससे कि आपको टेन परसेंट का फ्लैट डिस्काउंट हमारे सभी कोर्सेज में मिलता जाए। जय हिंद।
अगर आप एक डिफेंस एस्पिरेंट हैं और SSB Interview, NDA, CDS, AFCAT जैसे एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप SSBCrackExams के कोर्स को चेक करना ना भूलें। आप हमारी लर्निंग एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं।